यहाँ से लेकर विदेशों तक एक इकोसिस्टम चलता है जो कहता है आप हिटलर हैं, आप तानाशाह हैं, आप आएंगे तो ये बदल जाएगा, चुनाव नहीं होंगे। इन सब चीज़ों को आप कैसे देखते हैं कि एजेंसियां भी आपने कंट्रोल कर ली हैं, तमाम चीफ मिनिस्टर आपने जेल में डाल दिए हैं। मो, मोदी तो
हाँ, कि केजरीवाल जी को जेल में डाल दिया, हेमंत सोरेन को जेल में डाल दिया।
देखिए मैं बताता हूँ, अब जैसे आप सुशांत आप pathshala चलाते हैं, pathshala में आप बैठ करके भाई ये तानाशाही, अब तानाशाही में ये सौ पॉइंट होते हैं, चलो, और फिर सामने Congress लिखो, BJP लिखो, कौन सा हमारे बैठता है, उनकी दादी ने क्या किया, टिक मार्क करो। मोदी की पार्टी के में पहले जो नेता थे किसने क्या किया, टिक मार्क करो। उनके परनाना ने क्या किया, टिक मार्क करो। आप न्यूज रूम में आकर के सरकार बैठ जाती थी, क्या कभी चर्चा करोगे, टिक मार्क करो। नेहरू जी का पहला संशोधन क्या था संविधान का, टिक मार्क करो। इमरजेंसी के वक्त अधिक पत्रकार जेलों में कविताएं लिखते थे, टिक मार्क करो। आपका कोई गाना पसंद नहीं आया, अब मजरूह सुल्तानपुरी जी को जेल में डाल दिया, और किशोर कुमार सारे गाने बंद कर दिए।
जी।
विपक्ष के नेता जेल में पड़े थे, कितने लोग पड़े थे, कितने समय पड़े थे, क्या कारण थे पड़े थे, सरकारें कितनी गिराई, हिसाब लगाओ। हमारे काम में हिसाब लगाओ। नौसेना के जहाज लेकर के पिकनिक मनाते थे, बताइए कौन सी डेमोक्रेसी थी, आप समझाइए। मन माने तरीके से लोगों का घर गिराना, नसबंदियां करवाई, किस प्रकार से करवाई थी आपने? गायत्री देवी के साथ क्या जुल्म किया था आपने? आर्टिकल 356 का सौ बार दुरुपयोग किया गया। यानी इस पूरे checklist को आप एक बार आप अपने तरीके से निकालिए हंड्रेड पॉइंट, और मैं मानता हूं कि सौ में से एक बिंदु पर आप में कहीं पर भी एक छोटा सा जम्स भी, ये जो आरोप लगते हैं वो वाला जम्स नहीं निकलेगा जी।